बोलो शिव शंकर भगवान की जय, गौरी शंकर की जय। आज हम पढ़ रहे हैं शिव पुराण में ज्योतिर्लिंग के बारे में जानेंगे और ये ज्योतिर्लिंग है मल्लिकार्जुन और महाकालेश्वर। दो ज्योतिर्लिंग की कहानी सुनेंगे कि किस प्रकार से ज्योतिर्लिंग बने हैं। ज्योतिर्लिंग भगवान का जो प्रकाश पुंज निकला था, जब विष्णु भगवान और ब्रह्मा जी में आपस में ही बहस छिड़ गई थी कि कौन पहले आया है, तो उसमें शिव जी प्रकट हो गए थे ज्योति स्वरूप में और दोनों ही विष्णु भगवान और ब्रह्मा जी नीचे और ऊपर तक गए, लेकिन उन्हें उसका ना आदि अंत शुरुआत नहीं मिली, अंत नहीं मिला। और वो जब थक के वापस आ गए तो वो जो ज्योतिर्लिंग का इतना बड़ा, बहुत ही बड़ा स्वरूप था, वो ही बारह ज्योतिर्लिंग में ट्रांसफ़र हो गया था। तो धीरे धीरे फिर वो ज्योतिर्लिंग जो है स्थापित हुए हैं। तो वो बारह ज्योतिर्लिंग जो है उनकी कैसे कैसे वो बने, कल जो पढ़ा था हमने, पाठ किया था सोमनाथ का, आज हम इस शिव पुराण के माध्यम से जानेंगे मल्लिकार्जुन और उसकी कहानी, उसकी चर्चा कर लेते हैं मल्लिकार्जुन और महाकालेश्वर की। तो आप सब लोग ध्यान से सुनिए और शुक्राना कीजिए guruji का। जय guruji, shukrana guruji. और स्टार्ट कर लेते हैं हम। मल्लिकार्जुन और महाकाल नामक ज्योतिर्लिंग के आविर्भाव की कथा तथा उनकी महिमा। सूत जी कहते हैं, महर्षियों, अब मैं मल्लिकार्जुन के प्रादुर्भाव का प्रसंग सुनाता हूँ, जिसे सुनकर बुद्धिमान पुरुष सब पापों से मुक्त हो जाता है। जब महाबली तारक शत्रु शिवापुत्र कुमार कार्तिकेय सारी पृथ्वी की परिक्रमा करके फिर कैलाश पर्वत पर आए और गणेश के विवाह आदि की बात सुनकर कौंच पर्वत पर चले गए। पार्वती और शिवजी के वहां जाकर अनुरोध करने पर भी नहीं लौटे तथा वहां से भी बारह कोस दूर चले गए। तब शिव और पार्वती ज्योतिर्मय स्वरूप धारण करके वहां प्रतिष्ठित हो गए। वे दोनों पुत्र स्नेह से आतुर हो पर्वत पर्व के दिन अपने पुत्र कुमार को देखने के लिए उनके पास जाया करते हैं। अमावस्या के दिन भगवान शंकर स्वयं जाते हैं और पूर्णमासी के दिन पार्वती जी निश्चय ही वहां पदार्पण करती हैं। उस दिन से लेकर भगवान शिव का मल्लिकार्जुन नामक एक लिंग तीनों लोकों में प्रसिद्ध हुआ। उसमें पार्वती और शिव दोनों की ज्योतियां प्रतिष्ठित हैं। मल्लिकार्जुन का अर्थ है पार्वती और अर्जुन शब्द शिव का वाचक है। उस लिंग का जो दर्शन करता है वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है और संपूर्ण अभिष्ट को प्राप्त कर लेता है, इसमें संशय नहीं है। इस प्रकार मल्लिकार्जुन नामक जो द्वितीय ज्योतिर्लिंग का वर्णन किया गया, जो दर्शन मात्र से लोगों के लिए सब प्रकार का सुख देने वाला बताया गया है। ऋषियों ने कहा, प्रभु अब आप विशेष कृपा करके तीसरे ज्योतिर्लिंग का वर्णन कीजिए। तो अब ये तीसरा स्टार्ट हो रहा है। तो मल्लिकार्जुन की कहानी यहाँ पे समाप्त हुई है। आपने देखा कि कार्तिक ने जब तारक का वध कर दिया था, वो बड़ा हो गया और, और उसके बाद जब इनकी गणेश जी और कार्तिकेय का एक विवाह का जो प्रयोजन किया गया, शिव जी ने और पार्वती ने उनके सामने ऐसी शर्त रखी कि पृथ्वी की परिक्रमा कर लो, तो जो पहले करके आएगा तीन परिक्रमा, पृथ्वी की परिक्रमा करके। तो इसमें एक छोटी सी कहानी ये भी जुड़ी हुई है कि कार्तिक और गणेश जी का जब विवाह के लिए शिव जी पार्वती जी ने एक उनके सामने शर्त रखी कि पहले जो पृथ्वी की परिक्रमा करके आएगा और उसकी जो है मैं हम लोग शादी पहले उसकी करेंगे। अब कार्तिक का वाहन तो मोर था तो वो तो चले गए। अब गणेश जी कहने लगे मैं कैसे जाऊंगा, तो उन्होंने एक विचार करा और उन्होंने कहा माता पिता से बड़ा तो और कोई है ही नहीं, पृथ्वी भी बड़ी नहीं है, मैं परिक्रमा करूंगा। वो नहा धो के आए और शिव और पार्वती की परिक्रमा करके और उनको प्रसन्न कर लिया और कहा कि भाई अब तो मैं जीत गया हूँ। तो उन्होंने अपनी बातों से उन्हें बहुत अच्छे से इम्प्रेस करा और तब वो फिर उनकी शादी पहले हो गई। और जब कार्तिकेय जी अपनी पूरी परिक्रमा करके वापस आए तब उन्होंने देखा कि हाँ तो जो है गणेश जी की, तो वो थोड़ा रुष्ट हो गए। बस फिर तो उन्होंने जो है वो चले गए पर्वत पर। तो वहाँ पर जो उनका मल्लिकार्जुन वाला जो शिवलिंग बना वो वहाँ पे तब बना। और अमावस्या को वहाँ पर शिवजी जाते हैं और पूर्णमासी को वहाँ पे पार्वती जी आती हैं। तो वो इतना ज्योतिर्लिंग इतना प्रभावशाली है कि केवल दर्शन मात्र से ही इंसान की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। तो हम जो है वहाँ पे भी जा तो नहीं पा रहे, लेकिन हम सोचते हैं कि इसका पढ़ पढ़ के ही, पाठ करके भी जितना पुण्य लाभ हम उठा सकते हैं और दूसरों को सुनाकर जितना उठा सकते हैं उतना लाभ तो हम अवश्य ही उठाएं। तो मैं आपसे सबसे अनुरोध करती हूँ कि Guruji Blessings Kalyan Kitta channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और आगे शेयर जरूर कीजिए ताकि और लोगों के पास भी ये ज्ञान जरूर पहुँचे कि सभी लोग शिव पुराण को नहीं पाठ कर पाए हैं अभी तक, लेकिन इस शिव पुराण के जो बहुत ही अच्छे अच्छे से वो हैं इसमें, ज्योतिर्लिंग हैं, स्टोरीज हैं इसमें, कहानीज हैं, वो बहुत सारी हैं। तो धीरे धीरे मैं आप सबके सामने वो लेके आती रहूँगी और इसलिए आप जल्दी से जल्दी उसको श्रवण कर सकें और आगे दूसरों को भी सुना सकें। इसके लिए शेयर करना तो बहुत बनता ही है, है ना। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम। नेक्स्ट नेक्स्ट है तीसरा ज्योतिर्लिंग और वो है महाकालेश्वर का। तो महाकालेश्वर की कथा इस प्रकार से है कि ऋषियों ने कहा, प्रभु अब आप विशेष कृपा करके तीसरे ज्योतिर्लिंग का वर्णन कीजिए। सूची ने कहा, ब्राह्मणों मैं धन्य हूँ, कृतकृत्य हूँ, जो आप श्रीमानों का संग मुझे प्राप्त हुआ। साधु पुरुषों का संग निश्चय ही धन्य है। अतः मैं अपना सौभाग्य समझकर पाप नाशनी परम पावनी दिव्य कथा का वर्णन करता हूँ। तुम लोग आदरपूर्वक सुनो। अवंती नाम से प्रसिद्ध एक रमणीय नगरी है जो समस्त देहधारियों को मोक्ष प्रदान करने वाली है। वह भगवान शिव को बहुत ही प्रिय, परम पुण्यमयी और लोक पावनी है। उस पुरी में एक श्रेष्ठ ब्राह्मण रहते थे जो शुभ कर्म परायण, वेदों के स्वाध्याय में संलग्न तथा वैदिक कर्म के अनुष्ठान में सदा तत्पर रहने वाले थे। वे घर में अग्नि की स्थापना करके प्रतिदिन अग्निहोत्र करते और शिव की पूजा में सदा तत्पर रहते थे। वे ब्राह्मण देवता प्रतिदिन पार्थिव शिवलिंग बनाकर उसकी पूजा किया करते थे। वेद प्रिय नामक वे ब्राह्मण देवता सम्यक ज्ञान अर्जन में लगे रहते थे, इसलिए उन्होंने संपूर्ण कर्मों का फल पाकर वह सदगति प्राप्त कर ली जो संतों को ही सुलभ होती है। उनके शिव पूजा परायण चार तेजस्वी पुत्र थे जो पिता माता से सद्गुणों में कम नहीं थे। उनके नाम थे देवप्रिय, प्रिय मेधा, सुकृत और सुव्रत। उनके सुखदायक गुण वहां सदा बढ़ने लगे। उनके कारण अवंती नगरी ब्रह्म तेज से परिपूर्ण हो गई थी। उस समय रत्नमाल पर्वत पर दूषण नामक एक धर्मद्वेषी असुर ने ब्रह्मा जी से वर पाकर वेद, धर्म तथा धर्मात्माओं पर आक्रमण किया। अंत में उसने सेना लेकर अवंती उज्जैन के ब्राह्मणों पर भी चढ़ाई कर दी। उसकी आज्ञा से चार भयानक दैत्य चारों दिशाओं में प्रलयाग्नि के समान प्रकट हो गए, परंतु वे शिव विश्वासी ब्राह्मण बंधु उनसे डरे नहीं। जब नगर के ब्राह्मण बहुत घबरा गए तब उन्होंने उनको आश्वासन देते हुए कहा, आप लोग भक्त वत्सल भगवान शंकर पर भरोसा रखें। यों कह शिवलिंग का पूजन करके वे भगवान शिव का ध्यान करने लगे। इतने में ही सेना सहित दूषण ने आकर उन ब्राह्मणों को देखा और कहा, इन्हें मार डालो, बांध लो। वेद प्रिय के पुत्र उन ब्राह्मणों ने उस समय उस दैत्य की कही हुई वह बात नहीं सुनी, क्योंकि वे भगवान शंभु के ध्यान मार्ग में स्थित थे। उस दुष्टात्मा दैत्य ने ज्यों ही उन ब्राह्मणों को मारने की इच्छा की, त्यों ही उनके सामने पूजित पार्थिव शिवलिंग के स्थान में बड़ा भारी आवाज के साथ एक गड्ढा प्रकट हो गया। उस गड्ढे में तत्काल विकट रूपधारी भगवान शिव प्रकट हो गए, जो महाकाल नाम से विख्यात हुए। वे दुष्टों के विनाशक तथा सत्पुरुषों के आश्रयदाता हैं। उन्होंने उन दैत्यों से कहा, अरे खल, मैं तुझ जैसे दुष्टों के लिए महाकाल प्रकट हुआ हूँ, तुम इन ब्राह्मणों के निकट से दूर भाग जाओ। ऐसा कहकर महाकाल शंकर ने सेना सहित दूषण को अपने हुंकार मात्र से तत्काल भस्म कर दिया। कुछ सेना उनके द्वारा मारी गई और कुछ भाग खड़ी हुई। परमात्मा शिव ने दूषण का वध कर डाला। जैसे सूर्य को देखकर अंधकार नष्ट हो जाता है, उसी प्रकार भगवान शिव को देखकर उसकी सारी सेना अदृश्य हो गई। देवताओं की दुंदुभियां बज उठी और आकाश से फूलों की वर्षा होने लगी। उन ब्राह्मणों को आश्वासन दे सुप्रसन्न हुए स्वयं महाकाल परमेश्वर शिव ने उनसे कहा, तुम लोग वर मांगो। उनकी वह बात सुनकर वे सब ब्राह्मण हाथ जोड़ भक्ति भाव से भली भांति प्रणाम करके न द्विज ने कहा, महाकाल महादेव, दुष्टों को दंड देने वाले प्रभु शंभो, आप हमें संसार सागर से मोक्ष प्रदान करें। शिव, आप जन साधारण की रक्षा के लिए सदा यहीं रहें। प्रभु शंभो, अपना दर्शन करने वाले मनुष्यों का आप सदा ही उद्धार करें। सूत जी कहते हैं, महर्षियों, उनके ऐसा कहने पर उन्हें सदगति दे। भगवान शिव अपने भक्तों की रक्षा के लिए उस परम सुंदर गड्ढे में स्थित हो गए। वे ब्राह्मण मोक्ष पा गए और वहां चारों ओर की एक एक कोस भूमि लिंग रूपी भगवान शिव का स्थल बन गई। वे शिव भूतल पर महाकालेश्वर के नाम से व्याख्यात हुए। ब्राह्मणों, उनका दर्शन करने से स्वप्न में भी कोई दुख नहीं होता। जिस जिस कामना को लेकर कोई उस लिंग की उपासना करता है, उसे वह अपना मनोरथ प्राप्त हो जाता है तथा परलोक में भी मोक्ष मिल जाता है। जय शिव शंकर भगवान की जय। guruji, shukrana guruji, हर पल हर सांस का shukrana guruji.